हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
तो
दोस्तों आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। Class 8th exercise 4.2 data handling, list the outcomes you can see in these experiments. इन प्रयोगों में आप जो परिणाम देख सकते हैं उन्हें लिखिए। स्पिनिंग अ व्हील, पहिए को घुमाना। अब पहिए को घुमाने में अब यहाँ पे आउटकम्स क्या क्या आ सकते हैं, ये पहिया यहाँ पे इन्होंने शो किया हुआ है। क्रॉसिंग कॉइन्स टुगेदर, ठीक है, और अगर टू कॉइन्स को इकट्ठा अगर हम टॉस करते हैं तब क्या होता है, दो सिक्के निकालने पर। अब जब यहाँ पहिया घुमाएँगे, यहाँ पर हमारे पास नंबरिंग क्या दी हुई दोस्तों, ए बी सी डी। अब ए दो बार है तो आपने दो बार नहीं लिखना, आउटकम आपसे होते है ए आएगा, या यहाँ आएगा तब भी ए, यहाँ होगा तब भी ए। यहाँ पे एक मान लीजिए ये इंडिकेटर है, ठीक है, और आउटकम्स क्या आएँगे हमारे पास, ए बी सी और डी, ठीक है, यही आ सकते हैं, या तो ये ए पर रुकेगा या बी पर या सी पर या डी पर। अब हम सिक्का उछालेंगे, देखिए अगर हम दो सिक्के इकट्ठे उछालेंगे तो सपोज करो दोनों में हेड आ गया, ये हमारे पास एक आंसर था। अब ये बी देखिए, अगर हमने सिक्के उछाले, सपोज कीजिए दोनों में हेड आ गया, उसके बाद पहले में हेड आ गया, दूसरे में टेल आ गई, फिर उसके बाद देखिए पहले में टेल आ गई, हेड आ गया, और दूसरी बार चौथी बार क्या हुआ, दोनों में टेल टेल आ गई। टोटल आउटकम कितने हो जाएँगे इसके, 4। इसके भी टोटल आउटकम कितने हैं, तो आपको इसी तरह बताने होते हैं, केवल इतना ही पूछा है कितने आउटकम्स होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When a dice is thrown, list the outcomes of an event of getting. जब एक पासे को फेंका जाता है तब निम्नलिखित प्रत्येक घटना से प्राप्त होने वाले परिणाम बताइए। अब प्राइम नंबर, अब डाइस में देखिए क्या क्या नंबर्स होते हैं, 1 3 4 5 और 6, 1 2 3 4 5 6 तक होते हैं। एक अभाज्य संख्या, अब अभाज्य संख्याएँ कौन कौन सी होती हैं, आपको यहाँ इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखनी होती है, 2 3 और 5, एक को अभाज्य में नहीं लेते, 2 3 और 5 ये अभाज्य संख्याएँ हैं, ठीक। नॉट अ प्राइम नंबर, अभाज्य संख्याएँ नहीं है, तो अभाज्य संख्याएँ कौन सी नहीं है, 1 4 और 6, बस इतना सा बताना आपने। उसके बाद उन्होंने सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा, अ नंबर ग्रेटर देन 5, 5 से बड़ी संख्या क्या है, 5 से बड़ा छह, एक ही संख्या है। और वह पूछा है 5 से छोटी संख्या है, बाकी सब 5 से छोटी हैं, 1 2 और नंबर नॉट ग्रेटर देन 5, यानी कि 5 से या 5 से छोटी या 5, 1 2 3 4 और 5, इसमें 5 नंबर आ गए, ये टोटल आउटकम्स होंगे। इसमें केवल हमने क्या बताने हैं कि आउटकम्स कितने होते हैं, बस इतना ही हमारा यहाँ पर क्वेश्चन है। नेक्स्ट पे चलते हैं। देखिए।
अब पहले क्वेश्चन में उन्होंने आपको जो बताया था उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर क्वेश्चन गया फाइंड ज्ञात कीजिए probability of pointer stopped on D in question one. अब क्वेश्चन वन में पॉइंटर है वो डी पर रुकेगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, इसकी क्या प्रायिकता है। अब वहाँ पे मैं एक बार सूचक यहीं बना देता हूँ, इस प्रकार का वहाँ पे सर्कल था और ये ए टाइम्स ए लिखा था, यहाँ बी और ये सी था यहाँ। अब जो ये इंडिकेटर है, जो ये सूचक है, जो इंडिकेट करता है इसको डी पर रुकेगा, उसकी क्या प्रोबेबिलिटी होगी, आपने कैसे ध्यान रखना है इसको देखिए। सबसे पहले टोटल आउटकम कितने हैं, अब यहाँ सोल्यूशन लिख देता हूं मैं, ठीक है। अब टोटल आउटकम्स यानी कि कुल परिणाम, ठीक है, परिणाम कितने हैं अब यहाँ पहले आ देखिए फाइव, ठीक है ना। अब पांच या तो यहाँ रुकेगा, एक दो तीन चार पांच, यहाँ पर कहीं पे भी रुकेगा ये पॉइंटर, ठीक है ना। और अगर और डी कितनी बार है यहाँ पर, एक बार, ठीक है। व्हील पर जो है डी कितनी बार है, एक बार, यानी कि रिजल्टिंग पे जो पॉसिबल रिजल्ट है यानी कि संभव परिणाम वो कितने हैं, एक। तो अब देखिए प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं, इसको लिखते हैं हम ऐसे पी डी ऐसे लिख सकते हैं इसको, या पॉइंटर स्टॉप ऑन डी ऐसे भी लिख सकते हैं हम यहाँ। तो क्या लिखते हैं हम, तो संभव परिणाम है यानी कि पॉसिबल रिजल्ट अपॉन कुल परिणाम। ये आपको नाइन्थ टेंथ सब जगह काम आएगा, टोटल आउटकम, ठीक है। अब टोटल आउटकम्स कितने हैं और संभव परिणाम है एक और टोटल आउटकम्स है फाइव, तो probability of getting D indicator D पर आएगा उसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, वन अपॉन फाइव, ठीक है। यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं कि देखिए जैसा क्वेश्चन पूछा उसके अकॉर्डिंग लिख देते हैं हम यहाँ पर, चक के डी पर रुकने की प्रायिकता, चक के डी पर की प्रायिकता, ऐसे भी लिखा जा सकता है इसको, हिंदी वाले ऐसे लिख लीजिए, ठीक है। अब नेक्स्ट में क्या पूछा उन्होंने, देखिए क्वेश्चन में, अब क्या कहते हैं, probability of getting an ace from a well shuffled deck of 52 playing cards. अच्छी तरह फेंटी गई बावन पत्तों की गट्ठी में से एक इक्का निकालने की प्रोबेबिलिटी क्या है। अब देखिए टोटल कार्ड्स कितने हैं, इसको बोलते हैं हम टोटल रिजल्ट्स 52, यानी कि कुल परिणाम, ठीक है। और फिर पॉसिबल आउटकम्स कितने हैं, यानी कि इक्के कितने हैं, संभव में लिखते हैं परिणाम कितने वहाँ टोटल इक्के हैं, चार। तो अब यहाँ लिखेंगे probability of getting of getting an ace, यानी कि इक्का आने की प्रायिकता। अब इक्का आने की प्रायिकता क्या हो जाएगी, चार बटे बावन, कट कर लेंगे, थर्टीन के टेबल पे जाएगा, वन अपॉन थर्टीन आ जाएगा, ठीक है। और थर्ड में देखिए क्या पूछा उन्होंने, probability of getting a red apple. यहाँ एप्पल्स दिए हुए देखिए रेड कितने हैं, पहले टोटल एप्पल गिन लेते हैं, टोटल आउटकम्स कुल परिणाम एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन है, ठीक है। और पॉसिबल रिजल्ट क्या है या पॉसिबल आउटकम्स भी लिख सकते हैं इसको हम, यानी कि संभव परिणाम। रेड देखिए कितने हैं, वन थ्री फोर, ठीक है। यहाँ लिखेंगे probability of getting red apple. अब रेड एप्पल की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, फोर अपॉन सेवन, यानी कि संभव परिणाम कितने हैं बटा टोटल। या ये दोनों prime number, sorry seven prime number है तो ये कटेगा नहीं, हमारा यहाँ पर यही आंसर आ जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, number one to ten are written on a ten separate slips, दस, एक से दस तक गिनती लिखी है, kept it in a box and well mixed well, अच्छे से मिला दिया। One slip is from the box without looking into it, बिना देखे निकालनी है। What is the probability of, probability, अब किस किस की बतानी है, गेटिंग अ नंबर सिक्स। अब सबसे पहले आप यहाँ रिजल्ट देखिए क्या होंगे आपके पास, वन three four five six. अब यही काउंटिंग है ना वहाँ पे लिखी हुई, क्योंकि वन टू टेन लिखी है आपने। अब यहाँ पर आपने क्या पूछा है? सिक्स। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन को कैसे करेंगे? नंबर वन लिख लेते हैं। टोटल रिजल्ट कितने हैं? टोटल आउटकम्स टेन, यानी कि कुल परिणाम कितने हैं हमारे पास? दस। ठीक, और इसमें से संभव कितने हैं, यानी कि पॉसिबल लिख सकते हैं, पॉसिबल रिजल्ट्स। उन्होंने क्या पूछा है? सिक्स कितनी बार आया? सिक्स कितनी, कितनी बार आया यहाँ पर? एक बार, तो वन। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग सिक्स क्या आ जाएगा? One upon probability of getting six आ जाएगी वन अपॉन टेन, यानी कि छः प्राप्त करने की प्रायिकता आ जाएगी हमारे पास वन अपॉन टेन। अब सेकंड में क्या पूछा उन्होंने? लेस देन सिक्स। अब लेस देन सिक्स में देखो कितने हैं, one two three four five, five है ना, तो टोटल आउटकम तो वही रहेंगे, ठीक है, बस यहाँ पॉसिबल आउटकम बदल जाएँगे, यानी कि संभव परिणाम और यानी कि पॉसिबल आउटकम्स वो कितने हो गए? आई बताए थे गिन के फाइव। तो probability of getting less than six क्या हो जाएगा? फाइव अपॉन टेन। कट कर देंगे क्या आ जाएगा? वन अपॉन टू, यानी कि छः से कम आने की प्रायिकता, ठीक है, छः से कम आने की प्रायिकता। इस प्रकार हम इसको यहाँ पर काउंट कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट में देखते हैं क्या पूछा था उन्होंने। Getting a number greater than six, six से ज्यादा क्या है? वन टू थ्री फोर, ठीक है ना, सिक्स से ज्यादा कितने हैं? फोर। तो यहाँ पर लिख लेते हैं हम पहले थर्ड में पॉसिबल आउटकम्स, यानी कि संभव परिणाम कितने हो गए? चार, है ना। अब टोटल तो एक बार टेन ही रहेंगे ना, काउंटिंग तो टेन तक ही है। तो probability of getting more than six, ठीक है ना। अब छह से बड़ी होने की क्या प्रायिकता आएगी? फोर अपॉन टेन, तो टू से कट कर दिए, टू अपॉन फाइव आ जाएगा, ठीक। और फोर्थ में उन्होंने क्या पूछा है? Getting one digit number, very interesting. अब आपको यहाँ नई चीज कंसेप्ट पता लगेगा। देखिए one digit number one two three four five six seven eight nine, nine terms ऐसी हैं जो वन डिजिट की हैं और एक टर्म डबल डिजिट की है। तो यहाँ पे पॉसिबल आउटकम क्या हो जाएँगे? पॉसिबल आउटकम्स नाइन, यानी कि संभव परिणाम कितने हो गए हमारे पास? नौ। और probability of getting one digit, एक अंक की संख्या आने की क्या प्रायिकता होगी? नाइन अपॉन टेन। यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा? Nine upon ten. Next में देखिए, if you have a spinning wheel with three green sectors, one blue sector and one red sector. अब कितने हैं देखिए, यहाँ पे लिख देता हूं मैं, ग्रीन सेक्टर कितने हैं? थ्री, और ब्लू कितने हैं? वन, और रेड सेक्टर कितने हैं? वन, ठीक है। कुल कितने हो गए आप देखिए पहले, तीन, एक, चार और एक पांच, ठीक है ना। अब यहाँ लिखिए कुल परिणाम, टोटल रिजल्ट्स कितने हो गए? फाइव। उन्होंने क्या कहा कि पहिया घुमाने पर हरा त्रिज्याखंड प्राप्त करने की क्या प्रायिकता है? प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ग्रीन। अब ग्रीन कितने हैं? थ्री, क्या आ जाएगा ये? थ्री अपॉन फाइव। उन्होंने कहा ऐसा त्रिज्याखंड प्राप्त करने की क्या प्रायिकता है जो नीला नहीं है, नीले को छोड़ के बाकी जोड़ लेना। प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ब्लू, नीले को छोड़ दो, हरा तीन है और लाल एक है, तीन और एक चार, चार बटे पांच। बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है, आपको समझ में आ भी रहे होंगे। और लास्ट क्वेश्चन है, find the probability of getting events given in question number two. प्रश्न नंबर दो में दी गई घटनाओं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अब वहां पर क्या-क्या घटना दी हुई है वो मैं यहां से लिख लेता हूं। देखिए, अब देखिए यहाँ पर उन्होंने कहा अ प्राइम नंबर, अब वहां पर हमारे पास संख्याएं कितनी बताई थी उन्होंने? One two three four five, dice बताई थी ना। तो अब टोटल देखिए यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करते हैं। टोटल आउटकम्स कितने हैं? सिक्स, यानी कि परिणाम कितने हो गए हमारे पास? सिक्स। अब प्राइम नंबर बताना है, सॉरी ये कट गया यहाँ से, प्राइम नंबर अभाज्य संख्याएं बतानी है हमने। अब यहाँ पर प्राइम नंबर देखिए कितने हैं, ठीक है, अभाज्य संख्याएँ दो, तीन और पाँच, कितनी होगी टोटल? थ्री, तीन और पाँच, हमें केवल संख्या बतानी है, कितनी होगी ये? थ्री। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइम नंबर क्या आ जाएगा, यानी कि संभव परिणाम थ्री और कुल परिणाम सिक्स, कट जाएगा तो वन अपॉइंट टू, ठीक है ना। संभव परिणाम और कुल परिणाम दोनों हम ऐसे डिवाइड कर लेते हैं। अब इसके बी पोर्शन में क्या बोला उन्होंने, कहते हैं एक अभाज्य संख्या नहीं, है ना, ए क्या होना चाहिए, नॉन प्राइम नंबर। अब यहाँ नॉन प्राइम नंबर देख लेते हैं, प्राइम नंबर को छोड़ के बाकी सब गिन लो, वो नॉन प्राइम है, वन, फोर और सिक्स। संभव परिणाम क्या हो गए यहाँ पर, संभव परिणाम कितने हो गए, तीन, एक, दो, तीन, ठीक। तो प्रोबेबिलिटी कैसे निकालेंगे यहाँ पर हम, probability of non prime number ऐसे लिख लेते हैं इसको हम, ठीक है ना, ये ध्यान रखना आपने। क्या होगा, थ्री अपॉन सिक्स, ठीक है। जब इसको कट करेंगे तो ये भी कितना आ जाएगा हमारे पास, वन अपॉन टू। और नेक्स्ट में वो क्या पूछते हैं, जो सेकंड पार्ट का इसका ए भाग था, a number greater than five, पाँच से बड़ी संख्या, ठीक है ना, अ नंबर ग्रेटर देन फाइव कितने हैं, वन, एक ही तो है सिक्स, ठीक है ना। तो अब यहाँ क्या लिखेंगे, संभव परिणाम कितने हो गए, अब यहाँ नंबर कौन सा नंबर है, यहाँ नंबर लिख देता हूँ सिक्स, संभव परिणाम कितने हो गए, एक। तो probability of getting greater than five, पाँच से बड़ी संख्या आने की प्रायिकता, ठीक है, कितनी होगी, वन अपॉन सिक्स, एक ही नंबर है पाँच से बड़ा। और फोर्थ पार्ट में इसका सेकंड जो पार्ट है बी का, में क्या बोला इन्होंने, देख लेता हूँ क्वेश्चन क्या लिखा है। सेकंड के बी पार्ट में a number greater than not greater than five, ठीक है, a number not greater than five, not greater than five, पाँच से बड़ा ना हो, वन, थ्री और फाइव, ठीक है। संभव परिणाम क्या हो गए, के पॉसिबल आउटकम बोल लो या फेवरेबल आउटकम्स भी बोल सकते हैं। Five, one two three four five. Probability a number not greater than five, पाँच से बड़ी संख्या ना होने की प्राइस कितनी आ जाएगी, कितने नंबर है, फाइव, तो फाइव अपॉन। ये क्वेश्चन हमें आगे भी इनकी जरूरत पड़ेगी बच्चों। ये हमारा यहाँ पर एक्सरसाइज जो है five point complete. Please like, share and subscribe my channel. Thank you. Have a nice day.
तेरा रूप है प्रचंड, तू आरंभ तू ही अंत, फिर सृष्टि का रचयिता मेरे भोलेनाथ जी, नाथ जी।
देख लिया? नहीं चलो।